प्रियागराज जिले में एक बार फिर दिल धहलाने वाली खटना को अंजाम दिया गया है। उनकी पत्नी और दो बच्चों सहीद एक अन्य की धारदार हत्यार से हत्या कर दी गई। बिली जानकारी के मुताबिक आपसी रंजिस्त में हत्या की आशंका जताई जा रही है। मौके पर फॉरेंसिक टीम पहुँच गई। सुराओं थाना सहीद कई थानों की फोर्स सहीद जिले के अला अधिकारी मौके पर पहुँचे। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। हत्या कांट को लेकर अभी पुलिस अधिकारी कुछ भी बोलने से बच रहे हैं। पुलिस अधिकारी की माने तो जांच की जा रही है। फॉरंसिक टीम सहीद, आईजी रेंज प्रयाग राज, एससपी सहीद, एसपी गंगा पार, कई थानों के सीयो मौके पर पहुँचे हैं। घटना बीती रात की बताई जा रही है। इलाके में लोगों का आकरोस देखते हुए फॉर्स तेना की गई है। बता दें, इससे पहले परिवार के चार लोगों की हत्या हुई थी। ये एक सोनुत वारी जी हैं, और उनके पिता हैं, और उनकी पतनी हैं, और उनके दो बच्चों का मुर्डर हुआ है। तत्रम जिस्टिया ये लग रहा है कि ये मुर्डर है, और हम लोग इन्वेस्टिकेशन कर रहे हैं, और जल्दी हम लोग कोशिश करेंगी कि जो सही गैंग है, उसका हम वरक आउट करेंगे। ये हत्या किस धारदार हत्यार से हुए, कैसे की गई है। ये हत्या घर के जो सामान है, उनी का इस्तमाल किया गया, कोई फायराम या कोई ऐसा वैपन नहीं पता चल रहा है। घर के जो सामान है, लोहे के सामान है, चाहे सिल्बटे है या और सामानों का इस्तमाल किया गया है। क्या लगता है सेर कि लूट का है कि कोई रंजी से यह अभी तो यह नहीं का यह मर्डर हुआ है अब इन्वेस्टिकेशन का विशा है कि कैसे हुआ है क्यों हुआ है हम लोग हमारी टीम फॉरंसिक टीम आ गई है वो इन्वेस्टिकेशन कर रही है हम लोग भी लगे है जल्दी इसको हम रुबर काउट करेंगे। इसको हम रुबर काउटियों की धारदार हतियार से काट कर हत्या कर दी गई जी।